काल सर्प योग और निवारण के चमत्कारी उपाय एवं टोटके। यह पुस्तक प्रसिद्ध विद्वान आचार्य पंडित शशि मोहन बहल जी द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक के भीतर काल सर्प योग की सच्चाई, ज्योतिष विज्ञान में उसका महत्व, काल सर्प दोष की शांति एवं काल सर्प योग के लक्षण विस्तार पूर्वक वर्णित किए गए हैं। काल सर्प योग के संदर्भ में जनमानस में अनेक प्रकार के भय एवं भ्रांतियां प्रचलित हैं। काल सर्प योग की सामान्य परिभाषा के अंतर्गत जब जन्म कुंडली के समस्त ग्रह अर्थात सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र एवं शनि जब राहु एवं केतु के मध्य हों तभी काल सर्प योग बनता है। यह भी आवश्यक नहीं है कि काल सर्प योग सदैव दुष्परिणाम ही देगा। जन्म कुंडली द्वारा भविष्य कथन एक जटिल प्रक्रिया है। इसके लिए जन्म पत्रिका गम, का गंभीर अध्ययन तथा मन, वचन व कर्म से शुद्ध तथा सात्विक ज्योतिषी ही एक जन्म कुंडली का स्पष्ट एवं भावी घटनाक्रम बता सकता है। इस विलक्षण पुस्तक के भीतर विभिन्न प्रकार के कालसर्प योग, उनके भेद तथा उनके फल स्पष्ट रूप से वर्णित किए गए हैं। उदाहरण के लिए बारह प्रकार के कालसर्प योग के अंतर्गत महापदम कालसर्प योग, जिसका लक्षण है कि जब राहु छठे भाव में हो और केतु बारहवें भाव में, तब जातक को प्रणय संबंधों में असफलता, प्रियजनों और पत्नी के अलगाव का दुख, संदेहास्पद चरित्र, सदैव अवसाद की स्थिति रहना और शत्रुओं से पीड़ा एवं बाधाएं प्राप्त होती हैं। इसी प्रकार तक्षक काल सर्प योग में जब राहु सातवें भाव में और केतु प्रथम भाव में हो, तब जातक को विवाह में मतभेद, पारिवारिक कलह तथा जीवन में संघर्ष का सामना करना पड़ता है। पुस्तक के भीतर बारह प्रकार के कालसर्प योग और उनके निवारण के सरल तथा स्पष्ट उपाय भी बताए गए हैं। इस पुस्तक के भीतर राहु एवं केतु का संपूर्ण पूजन प्रयोग, सर्प प्रार्थना, नवनाग नाम स्तोत्र, काल सर्प योग जन शांति प्रयोग इत्यादि भी विस्तार पूर्वक दिए गए हैं। लाल किताब के अनुसार काल सर्प योग के टोटके भी इस पुस्तक में स्पष्टता के साथ वर्णित किए गए हैं। लाल किताब के अंतर्गत प्रत्येक भाव के अनुसार काल सर्प योग के उपाय भी बताए गए हैं। उदाहरण के लिए, यदि अशुभ राहु पंचम भाव में स्थित हो और जन्म कुंडली में काल सर्प योग बन रहा हो तो लाल किताब के टोटके के अनुसार दुकान या मकान की चौखट में चांदी की ईंट या पतरा गाड़ना चाहिए। पत्नी के सिराने रात में पांच मूलियां रखनी चाहिए। सुबह ये मूलियां मंदिर में दे दें। चांदी का ठोस हाथी घर में रखें। अंध विद्यालय में दान दें अथवा सेवा करें। अपनी पत्नी के साथ संपूर्ण विवाह पद्धति से पुनर्विवाह करें, किंतु तीसरा विवाह कभी ना करें। इसी प्रकार इस पुस्तक में काल सर्प योग को अशुभ बनाने वाले योगों का भी विस्तृत विवेचन किया गया है। काल सर्प योग के अतिरिक्त राहु द्वारा निर्मित कुछ अन्य महत्वपूर्ण योगों पर भी इस पुस्तक में चर्चा की गई है। इस प्रकार यह पुस्तक ज्योतिषियों के साथ साथ सामान्य जन के लिए भी समान रूप से उपयोगी हैं। इस पुस्तक के माध्यम से आप स्वयं अपनी जन्म कुंडली में आए हुए विभिन्न योगों को देखकर उनका निवारण सहज ही कर सकते हैं। पंडित शशि मोहन बहल जी द्वारा प्रस्तुत यह पुस्तक काल सर्प योग Randhir Prakashan Haridwar द्वारा प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक को ऑनलाइन माध्यम द्वारा मंगाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं www.randhirbooks.com। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 931566721 8। धन्यवाद।